सेल्स करल की हत्या का खुलासा अपनोंने रची थी साचिश जब घर में बैठे थे दुश्मन तो कैसे बच्टी चान जब अपने ही दुश्मन बन जाएं तो पराय से क्या उम्मीद जी हाँ सही सुन रहे हैं आप बेगु सराय की चर्चित तनिश्क सेल्स गर्ल की हत्या मामले में कुछ ऐसा ही हुआ है इस मामले का पुलिस में खुलासा करने के साथ आरूपियों को गिरफतार कर लिया है जिले के स्पी योगेंद्र कुमार ने बताया कि निहा की हत्या के साजिश उसकी बेहन और देवर ने रची थी इस मामले में ब्लैक मेल करने का भी अंगल सामने आया है चलिए सुनाते हैं जिले की S.P. ने क्या कुछ कहा है इस पी योगेंद्र कुमार ने ये भी बताया कि नेशा और कुंधा ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है दरसल पिछले 11 जून को कुंधान ने नेहा की गोली मार कर हत्या करती थी उस समय वो तनिश्क शोरूम से काम कर अपने घर आनंदपुर लोट रही थी उसे दोरान तकरेबन रात के 10 बचे रास्ते में ही उसकी गोली मार कर हत्या करती गई थी फिलहाल इस मामले में पुलिस एक और आरोपी की तलाश कर रही है उधर चर्चाय ये भी है कि नेशा के पती के साथ नेहा का प्रेम प्रसंग चल रहा था निशा इसलिए नेहा से नाराज थी इसी कारण इस हत्या को अंजाम दिया गया चर्चाय एक तरफ और इंसाफ दूसरी तरफ अभी ये सब कुछ अधालत में तैह होगा और गुनाहों का हिसाब वही होगा जिवेश रंचन बेगु सराई तनिक शोरू में काम करने वाली एक मैला थी निशा कुमारी उसकी हत्या होगा थी लोया नगर में एक मामला दर्ज हुआ था कि इस हत्याकांड का पुलिस ने खुलासा कर लिया है इस हत्याकांड को काफी गंबीरता से लेती है और मैंने एक टीम का गठन किया था उस टीम ने प्रोफेशनलिजम के साथ अपना काम किया टेकनिकल एमिटेंस गैदर किया और कल इसमें दो लोग की गिरफतारी हुई है एक गिरफतारी इसमें कुंदन की होई है और दूसरी गिरफतारी मृतक नेहा की सिष्टर है निशा उसकी हुई है देके पूस्तास में दोनों ने अपना अपराध स्विकर किया है हम मामले की जो जड़ थी जो उसका कारण था वो ये था कि ये जो कुंदन है ये मृत्यक नेहा की एक सिष्टर उसके साथ इंटेंगल था और इनके लव अफेर के जो सबूत हैं कुछ आपती जनक फोटोग्राप्स हैं वो मृत्यक नेहा को मिल गया थे और नेहा लगातार कुंदन पर दवाव डाल रही थी कि अब तुम इससे शादी कर लो लेकिन कुंदन इससे रिफ्यूज कर रहा था इसी बीच जो नेहा की एक और सिष्टर है निशा वो कुंदन के पक्ष में थी उसका ये कहना था तुम ये शादी मत करो और इसके बाद मिल टेक नेहा ने उस साथियों के साथ में इसकी बिटाई भी करवाई थी कुंदन की ये सारी बातों से कुंदन बदले के आग में जल रहा था और निशा ने भी इसको बढ़गा दिया कि तुम इस अत्यागंड को अंजाम दे दो इसको रास्ते सही अटा दो इसके बाद कुंदन ने अपने एक साथी के साथ मिलके है प्लान बनाया इसका एक साथी है वो भी अपरादी है करज में डूगर हुआ था कुंदन नों इसका एक साथी रात को चुकी इनको निशा के द्वारा सब बता दिया गया था कि मिर्टक निया तनिक शोरूम में कब जाती है कब निकलती है उसकी दिंचरिया क्या है तो रात के समय में इसको उटी से वह आ रही थी उसको सही जगह पर रोका उससे बातचीत की और उसको गोली मारके वहाँ पर गाहिल कर दिया उसके बाद वह मर गई तो कुल मिला के इसमें दो लोग की गिरफतारी हुई है दोनों को जेल भेजा जाएगा और एक और जो साथी था कुंदन का पोलिस उसकी तलाश कर रही है उसकी गिरफतारी चलती की जाएगी तो यह जो योजना हत्या की तयार की गई ती क्या समने है कितने दिनों से चलता तारे यह ने हदिया की लिवुट न पहले grewty तडे जुर कसी उसका दोस्त नहीं चलाई है ये इन लोग ने सुविकार किया है तो इसमें निशा की जो निशा का जो दोस है वो क्रिमिनल कंस्पिरेसी का आया है पूरी तरह से बाकी कुंदन और इसके एक साथी का एक्चुली गोली चलाने का हम लोग एविडेंसेस मिले हैं तो दोनों को आज जेल बेजा जा रहा है और तीसरी गिरफतारी पूलिसस में जल्दी कर लेगा